नमस्कार, प्रणाम, स्वागत है आपका प्यारे से चैनल Techby SP में। मध्य प्रदेश में पाँच लाख बहनों को बहुत बड़ी खुशखबरी मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव जी के द्वारा मिल चुका है। जी हाँ, छठ पूजा से पहले मध्य प्रदेश के आशा आंगनबाड़ी सेविका सहायिका ममता जीविका इन सभी बहनों के मानदेय में बढ़ोतरी का ऐलान माननीय मुख्यमंत्री मोहन यादव जी के द्वारा हुआ है। तो वीडियो शुरू करने से पहले मेरा छोटा सा रिक्वेस्ट है, अगर आप मेरे चैनल पे नई हैं तो चैनल को लाइक कर लीजिएगा, सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन जो है दबा लीजिएगा। इससे क्या होगा, मध्य प्रदेश की आशा आंगनबाड़ी सेविका सहायिकाओं से जो भी अपडेट आएगा सबसे पहले आप सभी कर्मचारियों को देखने और सुनने को मिलेगा। तो मैं आप सभी को बता देना चाहता हूं कि मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव जी के द्वारा ऐलान किया गया है, उसमें साफ तौर पर बताया गया है कि जो आप लोगों का मानदेय दिवाली के अवसर पर बढ़ने का था वह किसी कारणवश से नहीं बढ़ाया गया, लेकिन पाँच नवंबर यानी छठ पूजा से पहले सभी कर्मचारियों के मानदेय में बम्पर वृद्धि करेगी मध्य प्रदेश सरकार। जी हाँ, अगर आप आशा कर्मी हैं और मध्य प्रदेश में काम करती हैं तो आपको मानदेय दिया जाएगा बाईस हज़ार तीन सौ रुपये का मानदेय राशि मध्य प्रदेश सरकार ने देने का निर्णय लिया है। वहीं बात करते हैं आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं की, तो आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं को भी जो है बीस हज़ार तीन सौ रुपये दिया जाएगा। साथ ही साथ अगर बात कर लिया जाए सेविकाओं की, तो सेविकाओं को बाईस हज़ार तीन सौ रुपये दिया जाएगा। सहायिका की बात कर लिया जाए तो पंद्रह हज़ार रुपये, अगर रसोइया की बात कर लिया जाए तो बारह हज़ार तीन सौ रुपये का मानदेय राशि मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव जी ने देने का निर्णय लिया है। सबसे इम्पोर्टेंट बात मैं आप सभी कर्मचारियों को बता देना चाहता हूं कि मुख्यमंत्री जी के द्वारा जो ऐलान किया गया है वह छठ पूजा से पहले प्रभावी हो जाएगा। सभी कर्मचारियों को बढ़े हुए मानदेय का लाभ देखने को मिल जाएगा। और संविदा कर्मियों के नियमितीकरण पर मुख्यमंत्री जी का कहना है दस साल से ज़्यादा का अनुभव रखने वाले संविदा कर्मचारियों का नियमितीकरण प्रक्रिया भी बहुत जल्द कंप्लीट कराई जाएगी। उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाइएगा। धन्यवाद।